हेलो दोस्तों, आप सभी को Green Kitchen में स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, like कीजिएगा, share कीजिएगा, comment कीजिएगा। आज हम बनाने वाले sheer khurma या doodh ke seviyan रेसिपी। तो चलिए Ingredients देख लेते हैं। हमने लिया है आधा litre दूध, सेवियाँ, स्पाइसेस, Cashewnut आधा कप, Raisins आधा कप। सो, हमने मीडियम फ्लेम रखा है और एक यूटेंसिल लेकर 2 tbsp of melted Ghee लिया है हमने और ऐड किया है Vermicelli seviyan 2 and half teacup हमने लिया है सेवियाँ। सो, अच्छे से स्टिर कर लीजिएगा ताकि हमारे सेवियाँ थोड़े से रोस्ट हो जाएं, थोड़ा थोड़ा ब्राउन कलर आ जाएं। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे सेवियाँ ब्राउन हो चुके हैं। दूसरी तरफ हमने लिया है यूटेंसिल और ऐड किया है मेल्टेड Ghee 2 tbsp, spices यानी कि दालचीनी, लौंग, इलायची 2 pieces. अब हमने ऐड किया है Cashewnut यानी कि काजू आधा कप यानी कि teacup. अच्छे से स्टिर कीजिए ताकि हमारे Cashewnut थोड़ा थोड़ा ब्राउन हो जाए। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे Cashewnut अच्छे से ब्राउन हो चुके हैं। सो हमने ऐड किया है water, 2 and half glass water हमने ऐड किया है फर्स्ट ग्लास। इसी ग्लास से हमने वाटर को मेजर कर लिया है। अब हम ऐड कर रहे हैं सेकंड ग्लास ऑफ वाटर। अब हम ऐड कर रहे हैं हाफ ग्लास ऑफ वाटर, कुल मिलाकर 2 and half glass of water. आप देख सकते हैं यहाँ अच्छे से स्टिर कर लीजिए और लिड कवर कर लीजिए। थोड़ा सा मीडियम फ्लेम रखिए। आप देख सकते हैं यहाँ एक बॉईल आ चुका है यानी कि उबाल। हम रोस्टेड सेवियों को इसमें ट्रांसफ़र कर रहे हैं और अच्छे से स्टिर कर रहे हैं ताकि रोस्टेड सेवियां जो है अच्छे से गल जाएं। ज़्यादा मत गलाइए, थोड़ा सा गला लीजिएगा। आप देख सकते हैं हमारे सेवियां थोड़ा थोड़ा गल रही हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं अच्छे से थोड़ा पानी कम हो चुका है और हमारे सेवियां जो है करेक्ट कंसिस्टेंसी में गल चुकी हैं। इसी कंसिस्टेंसी को आप भी मेंटेन कीजिएगा, ज़्यादा मत गलाइए।
अब हम ऐड कर रहे हैं sugar two and half teacup. ये फर्स्ट टी कप था, सेकेंड टी कप। अब हम ऐड कर रहे हैं हाफ टी कप, कुल मिलाकर two and half tea cup. अच्छे से स्टिर कर लीजिएगा ताकि हमारी शुगर यानी कि चीनी अच्छे से घुल जाए इसमें। आप देख सकते हैं इसमें चीनी डालने के बाद उबाल आना शुरू हो चुका है। तो दो उबाल यानी कि टू बॉयल्स आने के बाद स्टव ऑफ कर लीजिएगा और ठंडा होने के बाद ही दूध यानी कि milk half litre milk transfer कर लीजिएगा। याद रखिएगा, हमारे सेवियां ठंडे होने के बाद ही आप दूध इसमें डाल लीजिएगा, वरना हमारा दूध फट सकता है। आप देख सकते हैं यहाँ हमने ले लिया है Raisins यानी कि किशमिश हाफ कप। सेवियां पकाते वक्त आप थोड़ा सा ठंडा दूध ही इस्तेमाल कीजिएगा। हमने ये सेवियों को एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। और हमारे पास ड्राई खजूर यानी कि ड्राई डेट था, तो उसे हमने थोड़ा सा रोस्ट कर कर यानी कि फ्राई कर कर हम उस पर गार्निश के लिए ले रहे हैं। आप देख सकते हैं, आप भी इसी तरह आपके घर में सिंपल सी रेसिपी यानी कि sheer khurma या doodh ke seviyan पका के सर्व कर सकते हैं। ये ramzan special रेसिपी है, ये रमज़ान की फेमस डेजर्ट है। सो आप भी इसे ट्राई कीजिएगा और comment करके बताइएगा। अगर हमारी रेसिपी पसंद आए तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, like कीजिएगा, share कीजिएगा। Thanks for watching.